नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको हाथ पैर में जो जलन होता है तथा तलवों में जो जलन होता है, पैर के तलवों या एड़ी में जलन होती है, इसके बारे में बताएंगे। पहले इनके कारणों को बताएंगे और फिर इनके कुछ उपाय बताएंगे जिससे आप इससे पूर्णतः मुक्त हो जाओगे। तो इनका कारण क्या है? अगर हम मॉडर्न के पर्सपेक्टिव में देखते हैं <clears throat> या एलोपैथिक दृष्टिकोण से देखते हैं तो वो इसको न्यूरोपैथी कहते हैं कि ये जो हमारी नर्व फाइबर है जो सूचना मस्तिष्क से ले जाती है या मस्तिष्क तक पहुंचाती है, हाँ, इसमें कमजोरी हो जाने के कारण जो है ये न्यूरोपैथी के कारण इसमें जलन होती है या पसीना आता है। इसमें इनमें मल्टीविटामिन एवं बी कम्प्लेक्स की कमी, स्पेशली आपके बी कम्प्लेक्स विटामिन की कमी, मिथाइल कोबालामिन की कमी आदि कारणों को माना गया है। तथा कुछ ऐसे रोग हैं जिनमें यह अधिकांशतः होता है, जैसे डायबिटीज़ या शुगर के रोगी को आप अक्सर देखेंगे कि हाथ पैरों में जलन होती है, तो ये न्यूरोपैथी है। मॉडर्न का एक अलग पर्सपेक्टिव है, लेकिन आयुर्वेद के अनुसार यह हमारे शरीर में जब रक्त में या खून में पित्त दोष की मात्रा बढ़ जाती है तो फिर हाथ पैरों में जलन और पसीना आना शुरू होता है। इसमें होता क्या है कि रक्त में हमारे पित्त की अधिकता हो गई और जब अंग विशेष में कहीं कफावरोध के कारण वात का गमन जो है वो रुक रुकावट में आता है या उस वात के रास्ते में कफ अवरोध करता है, तो वात उस रक्त दोष के पित्त को लेकर के वहाँ उभार पैदा करता है, जिससे वहाँ पर जलन और पसीने आदि होते हैं। तो इसका उपाय क्या है? इसका जैसे संप्राप्ति या इसका कारण जो है वो पित्त दोष और कफ दोष, ये दोनों हैं। तो इससे संबंधित उपाय इसमें किया जाता है। इसमें करना क्या होता है आपको कि सिम्टोमेटिक रिलीफ के लिए आपको इसमें जो लौकी का रस है, लौकी का रस आप सिम्टोमेटिक रिलीफ के लिए लौकी, ताज़ा लौकी का रस लें और उस स्थान विशेष पर मालिश कर दें या लगाएं तो इससे आपको रिलीफ मिल जाती है। एलोपैथिक में इसमें आपको मिथाइल कोबालामिन, बी कम्प्लेक्स आदि की सप्लीमेंट दी जाती है, उससे कुछ रिलीफ मिलता है, लेकिन मैंने देखा अस्थायी रिलीफ नहीं मिलता है। हमारे पास रोगी ऐसे आते हैं जो कि काफ़ी दिन तक बी कम्प्लेक्स खाए हुए हैं, फिर भी उनको इसमें अस्थायी रिलीफ नहीं मिला है, अब आयुर्वेद से पूरी तरीके से ठीक हो गए हैं। तो इसमें करना क्या है आपको, एक तो मैंने बताया कि सिम्टोमेटिक या लाक्षणिक आराम के लिए आपको लौकी का रस आप लगाएँ, लौकी का रस आप पिएँ और नारियल का तेल भी किसी किसी में काम करता है। और इसके अलावा एक आपको बेहतरीन नुस्खा बता रहा हूँ जो आप आपके गांव में ही उपलब्ध हो सकता है। वो क्या है? बेल, शीशम और पीपल। ध्यान रखें, बेल, शीशम और पीपल, इनके ताज़ा पत्र, ताज़ा पत्ते ले लें, पाँच पाँच पत्ते पीस करके उसका रस निकाल करके सुबह और शाम दोनों टाइम लेना शुरू कर दें तो आपको एक सप्ताह के अंदर ही आपको लाक्षणिक आराम मिल जाता है। और आप 40-45 दिन तक सेवन करेंगे तो आपको अस्थायी रिलीफ मिल जाती है। इसके अलावा आयुर्वेद में एक रसायन चूर्ण आती है जो कि कई कंपनियां बनाती है, स्पेशली आपका ब्यास फार्मा बनाती है। आप अमेजन से इसको मंगा सकते हैं रसायन चूर्ण, और घर पर भी बना सकते हैं। इसके लिए आपको गिलोय, आंवला और गोखरू तीनों समान मात्रा में तीनों के चूर्ण लेने हैं, मिला लीजिए, ये आपका बन गया। इसको एक एक चम्मच सुबह शाम आप जो है गुनगुने पानी से लेना शुरू कर दें तो 40 से 45 दिन में आप इस रोग से जड़ से मुक्त हो जाएंगे। साथ साथ आ, आपका हाथ पैरों में जो कंपन होता है या न्यूरोपैथी कारण जो आपको चलने फिरने में आपको वीकनेस महसूस होती है, चक्कर आता है, ये सारी लक्षण आपके दूर हो जाएंगे और आप अपने आप को तरोताज़ा महसूस करोगे, फ्रेश हो जाओगे इससे। तो इसको ज़रूर इस्तेमाल करें दोस्तों, और जैसा आपको परिणाम मिलता है आप हमें बताएं कमेंट बॉक्स में। और हमारे वीडियो को अगर आपको पसंद हो तो लाइक करें और शेयर करें तथा सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।